नमस्कार मैं हुआ आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NWF News शहीद कैप्टन अंशुमान सिंग की पत्नी स्मृति सिंग को लेकर इन दिनों खूप चर्चा हो रही है राष्टपती द्रौबदी मुर्मो से कीर्टी चक्र मिलने के बाद से ही स्मृति सिंग को लेकर तमाम खबरें आ रही है क्योंकि साथ ससूर आरोप लगा रहे हैं कि उनकी बहु ससुराल से सब कुछ लेकर माईके चली गई अन्शुमान के मातापिता कई इंटर्व्यू दे रहे हैं और बहु पर इस दोरान कई आरोप लगा रहे हैं जिसके बाद इसमृति सिंग की सोशल मेडिया पर ट्रोलिंग शुरू हो गई है हलंकि इस बीच कुछ हैसा भी हुआ है जिस पर हंगामा मच गया है दरसल लोगों ने इसमृति सिंग को ट्रोल करने के चक्कर में एक दूसरी महिला को सोशल मेडिया पर ट्रोल करना शुरू कर दिया जिसके बाद अब वो महिला एक्शन लेने के तयारी में है दरसल सोचल मीडिया पर एक महिला को शहीद कैप्टन अंशुमान सिंग की पतनी बता कर ट्रोल किया जा रहा है जिनका नाम रिश्मा सेविस्टियन है वो इस ट्रोलिंग से अब इस कदर परेशान हो गई है कि कानूनी कारवाई करने की बात कह रही है और रिश्मा ये भी कह रही है कि अगर लोगों ने आगे मुझे इसी तरीके से परिशान किया तो मैं सब पर करवाई करूँगी कौन है रिश्मा सिविस्टियन रिश्मा सिविस्टियन केरल की जानीमानी फैसन इंफ्लेंसर है इंस्टाग्राम पर उनकी लाखों में फालोइंग है वो लगातार सोसल मीडिया पर एक्टिव रहती है रिश्मा अपनी बेटी और पती के साथ जर्मनी में रहती है फिलाल केरल आई हुई है ऐसे में अब जब उन्हें शहीद कैप्टन अंशुमान की पत्नी समझ कर ट्रूल किया जा रहा है तो उन्होंने कहा है कि वो कैप्टन अंशुमान सिंग की पत्नी नहीं है रिश्मा सिविस्टियन ने अपने इंस्टाग्राम पर एक पोच्ट में लिखा ये इस्मृति सिंग का अकाउन नहीं है कृपय भरामक, जानकारियों और नफरत भरी टिपडियां करने से पहले मेरे प्रोफाइल और बायो को पढ़े या बेतुका सा लगता है इस्मृति सिंग के बारे में गलत जानकारी फैलाने की खाती मेरी पहचान का उपयोग किया जा रहा है इस मामले में हम कानूनी कारवाई की तैयारी कर रहे हैं अगर कहीं भी इस तरह की पोस्ट दिखे तो मेरे साथ साजा करे हो जानकाई देते चलें कि कैप्टन अंशुमान को इसी महिने की सुरवात में मरणोपरां कीर्थी चक्र से सम्मानित किया गया था उनकी पतनी इस्मृति सिंग ने राजपती द्रौबदी मूर्मिय से या सम्मान गरहन किया पिछले 19 जुलाई को कैप्टन अंशुमान भीसर आग से साथियों को बचाने की कोशिस कर रहे थे जिसके विज़ा से उनकी जान चली गए ऐसे में उनकी बहादुरी को सम्मान मिला और कीत्री चक्र से उन्हें सम्मानित किया गया लेकिन इसके बाद पतनी इसमृती सिंह पर अंशुमान के माता पिता कई गंभीर आरूप लगा रहें और कह रहे हैं कि बहुत सब कुछ लेकर चली गई है जिसके बाद इसमृती सिंह को सोसल मेडिया पर ट्रोल किया रहा है और इसी ट्रोलिंग में ट्रोलर्स ने गलती कर दी और उन्होंने इस्मृती सिंग की जगहा रेश्मा सिविस्टियन को इस्मृती सिंग समझ लिया और उन्हें लगातार टैक करके ट्रोल किया जिसके बाद रुष्मा सेबिस्ट्रियन ने कहा है कि अगर इसी तरीके से उन्हें ट्रोल किया गया तो वो सब के खिलाब कारवाई करेंगे